आप सभी का मंगल हो। मैं सभी नवविवाहित जोड़ों से लेके और जो कम से कम भी आपके 10 साल तक के पुराने हो चुके हैं, मैं उनको एक बात बहुत अच्छी तरह अनुरोध पूर्वक करना चाहता हूँ, कहना चाहता हूँ कि कई जगह वाद विवाद या मन में मन मुटाव या गफलतें कैसे पैदा हो जाती हैं कि केवल हमारी अपनी ही मूर्खता की वजह से, मैं या और कोई शब्द नहीं बोल रहा, या यूं कहो कि हम कुछ ज़्यादा ही क्या कहते हैं अपने आप को सुपीरियर कॉम्प्लेक्स में आ जाते हैं, कहिए नहीं हम ही समझदार हैं, अपने सुपर बुद्धिमान नहीं मानते। और वो कैसे, जब घर के, हर घर की एक रीति रिवाज परंपराएं कुछ सब कुछ होती हैं, और उस रीति रिवाज परंपराओं में क्या रहता है कि हम क्या कहते हैं नेगचार करते हैं, दान धर्म करते हैं, और उसके अंदर भी नेगचार क्या होता है कि आपस में भी होते हैं नेगचार, जैसे परिवार में ही आपस में सास बहू बेटा बेटी सब कुछ मिलके आपस में जितने भी देरानी जेठानी सब मिलके होते हैं। कई बार थोड़े से कुनबे को भी दिया जाता है। आमतौर पे जो नॉर्मल त्योहार होते हैं या कोई उनमें आपस में करा जाता है। अब होता क्या है कि आपस में करने में भी बेटा बहू जो खास तौर पे घर में होते हैं वो नाक मुंह सिकोड़ना शुरू करते हैं। वो बार बार महंगाई का वास्ता देंगे या कभी कहेंगे आपको तो पैसे लुटाने की लगी हुई है, आप इतना क्यों करते आ रहे हो, ऐसा नहीं करना चाहिए, इतने में काम चलाओ। बोला ग्यारह सौ पाँच सौ देने में भी बड़ा दिमाग लगा के चल रहे हैं। फिर ध्यान देना, ये वीडियो वैसे तो सभी के वीडियो तो सारी सभी के लिए होती है, लेकिन मेरा विशेष यहाँ पे जो है वो एक प्रकार से ध्यानाकर्षण मैं कर रहा हूँ तो सामर्थ्यवान लोग हैं, ठीक है ना। ये वही ओशो रजनीश वाली बात आ गई है कि ओशो रजनीश का एक ही था कि जो मेरे को मिडिल क्लास तो छोड़िए, अपर मिडिल भी उनको कम पसंद थे, उनको थे सुपर अपर जो फैमिली वाले थे। उनका कहना था जो जितना अधिक धनाढ्य होगा वो मेरे पास आएंगे तो वो क्या भरे पेट रहते हैं, उनको और कोई चीज का दिमाग दिल दिमाग में नहीं रहता, वो सब तरह से भौतिक सुखों को भोगते हुए तब मेरे पास आते हैं या आएंगे। तो वो अगर प्रयास करेंगे तो साक्षी भाव को प्राप्त कर सकते हैं या साक्षी भाव में आगे बढ़ सकते हैं, वो चीज थी। चलो वो फिलोसफी में ज्यादा नहीं, मैं तो उन, <clears throat> उनका था, लेकिन मेरी भावना यहाँ पर यह है कि जो बच्चे कमा रहे हैं अच्छी तरह से, हैं, घर भी वेल अप टू डेट है, बढ़िया ढंग से है, कोई घर में दिक्कत नहीं, आर्थिक दृष्टिकोण से कुल मिला के कोई दिक्कत नहीं है, तो उसके बावजूद भी वो नाक मुंह सिकोड़ते हैं। कोई भी चीज देने में, अपने पास से भी चीज देने में उनको बड़ी दर्द होती है, बड़ा दिमाग लगाते हैं, बातों को घुमाते रहेंगे, करते रहेंगे, जल्दी से देंगे नहीं, करेंगे नहीं। क्या मतलब बनता है आप बताइए, आप है ना, इस बात पे गौर करिए। उसका कारण यही बनता है कि हम लोग क्या कहते हैं, दिमाग लगा बैठते हैं, फिर वो छोटी छोटी बातें बनती है कि ये बहू तो देने में कंजूस है, ये बेटा तो पता नहीं बहू के आते ही पलट गया, पहले तो कुछ बोलता नहीं था, चलो खर्चा नहीं करता था लेकिन बोलता नहीं था, <clears throat> अब तो बोलने भी लग गया, अब तो क्या कहते हैं टांग भी उड़ाने लग गया। और कई बार बहू उसके कंधे बंदूक चलाती हैं, कई बार घर सुधारने के चक्कर में आप अपने कर्मचारियों को दे रहे हो या और किसी विद्वान को देना, दान धर्म करना है और किसी जगह ही भेजना है। अब तक आपके घर के अंदर ही चलता आ रहा था, लेकिन अचानक ही क्या हो गया, शादी के बाद ऐसी क्या आफत आ गई, आप ये बताइए आप, ठीक है ना। क्योंकि पहले तो आप ध्यान नहीं देते थे, ध्यान दिया आपने, बैचलर थे, चलो एम ए कर दिया आपने, लेकिन फिर मतलब हल्के में ले लिया। फिर शादी आते ही बहू ने दिमाग लगाया, दिमाग लगाते फिर आपकी एकदम से आपकी भड़बड़ा गए। क्यों? ये सब वाद विवाद को जन्म देता है। और देखा जाए बेटा अगर ऐसा करता है तो बहू के बारे में गफलतें पैदा होती है, बहू ऐसा करती है तो बेटे के बारे में गफलतें पैदा होती है, और दोनों ऐसा करते हैं तो ऑब्वियसली ये बात तो एक सर्वविदित है कि फिर दोनों को दोनों कंजूस और टांग अड़ाने वाले और क्या कहते हैं अपने से ऊपर बुद्धिमान नहीं मा-, मानने वाले लगेंगे सबको। फिर कहते हैं जी हमारी सास या हमारे परिवार हमारे बारे में करता है। नंदों को देना हो तो उसमें भी दिमाग लगाएंगे। देखिए कोई ननंद बहुत लालची हो, हो सकता है कोई बहुत लोभी हो, बात अलग है, छोड़िए उसको, फिर आप उस हिसाब से लीजिए, और भी कोई परिवार का सदस्य बहुत ज्यादा, लेकिन नॉर्मल रूटीन की बात हो रही है। नॉर्मल रूटीन में आप दिल खोल के दीजिए ना। कोई अगर, अगर क्या कहते हैं आपको बराबर देना है तो उसमें क्या दिक्कत आ गई? भगवान ने आपको इतना, जितना दोगे उतना ही तो आएगा ना। करना चाहिए, इस चीज पे गौर करिए। बल्कि आपको तो ये होना चाहिए, मम्मी पापा को, माँ बाबू जी को ये बोलना चाहिए, आप जैसे अब तक करते आ रहे हो करो, आप हमसे नहीं मांगते, हमसे, हमसे बोलिए ना, हम आपके लिए और क्या सहयोग कर सकते हैं। जब आप सामर्थ्यवान हो तो माँ बाप आपसे नहीं मांगेंगे, वो अपना ही करेंगे, लेकिन फिर भी बोलो आपको जो कुछ करना दिल खोल के आप करो, उसमें और जो हमारा सहयोग है वो बताओ, नहीं तो बिना मांगे उनको दीजिए, तब अच्छा लगता है ना। बिना मांगे ही अपनी ननंद को, अपने परिवार के सदस्यों को, अपने आप को या जो भी कुछ करना ही सबसे बेस्ट होता है। और अच्छे से अच्छा करिए। आपको अपने अलमारी में से कोई चीज़ देनी हो, कपड़ा लत्ता कुछ भी, और उसके लिए कोई चीज़ बाजार से खरीद के पहुंचानी हो या घर के अंदर लानी हो, क्यों कंजूसी? होता यही कि हम अपने ऊपर, अपने बच्चे पर, अपने पति पर, अपनी पत्नी पर हम बहुत खर्च कर लेते हैं, अच्छे ढंग से खोल के खर्च करते हैं, अच्छे से अच्छा करते हैं, लेकिन परिवार में करने के नाम पर हम सबको एक अजीब सी स्थिति बन जाती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। मैंने देखा कई बार जब कहते कोई बहुत बड़ा फंक्शन हो, दीपावली का हो या कोई शादी ब्याह को, जब हमें कुछ, जैसे हम कोई चीज़ें अपने अच्छे लोगों को बांटते हैं तो उसमें भी कंजूसी करते हैं, दिमाग लगाते हैं। ऐसा क्यों? सस्ते सस्ता सामान लाने की चेष्टा करेंगे या, या थोड़ा दिखाने के, अरे भाई भगवान ने सामर्थ्यवान बने, अच्छे से अच्छा दो ना जी, आपका आशीर्वाद मिलेगा, आपकी शोभा बनेगी। खैर मेरी इस बात को बहुत अच्छे ढंग से व्यापक अर्थ में लीजिएगा। मंगल कामना, नमस्कार।